एन्टी ए यूजी नेट यहनी निमीजी नेट डाउनलोड इट उन गूगल प्लेस्टार सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटुब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप पासके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रोतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे यूटुब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तो आज हम कम्मुनिकेशन के अंदर कम्मुनिकेशन का एक नया टोपिक करने वाले है मास मीडिया एंड सोसाइटी यह टोपिक हमारे नियू सेलिवस में एड हुआ है और यह टोपिक करना हमारे लिए बहुत ज्यादा जूरूरी है दोस्तों अगर आप चाहे तो बहुत अच्छे से स्टड़ी करने के लिए हमरा पेड़ कोर्श भी जोइन कर सकते हैं इसके अ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के लाइव मोक टेस्ट देते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा पेड़ कोर्श से जोइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस वर्ट्सप नमर पर कॉंटेक्ट कीजिए समाज एक से अधिक लोगों का समुदाय है जिसमें सभी व्यक्ति मानवे क्रिया करते हैं मानवे क्रिया कलापों में आचरन समाजी सुरक्ष्या और निर्वा आदिकी करियाय समलित होती है समाज लोगों का ऐसा समू है जो अपने अंदर के लोगों के मुकाबले अन्य समू है काफी कम मिल जौल रखता है अब देखे इसका हम सिम्पल भासा में मतलब समजने की कोशिश करते हैं देखे समाज जो है वो लोगों का समू है जिसके अंदर लोग मिल जुल कर रहते हैं और समाजिक क्रियाई करते हैं और एक चीज़ यहाँ पर इन्होंने कही कि समाज के अंदर क्या है कि लोग इस तरह के लोग एक दूसरे के साथ रहते हैं जो एक दूसरे की इच्छाओं को भावनाओं को आच्रन को विच्यार को रहते उनके साथ उठना बैठना पसंद नहीं करते तो इस तरीके से समाज के अंदर अलग अलग तरह के ग्रूप हो सकते हैं अलग अलग तरह का समाज हो सकता है अब देखे जैसे पंजाबी जो लोग हैं पंजाब के रहने वाले हैं किसी दूसरे देश में जाएंगे तो वह वो समझ सकते हैं ठीक है और दुनिया के सभी समाज अपनी एक अलग पहचान बनाए हुए अलग-अलग रस्म और रिवाजों का पालन करते हैं ये बात बिलकुल सही है दोस्तों ये हर देश के अंदर भी काफी तरह के समाज हो सकते हैं जैसे कि मैंने बताया था कि गुजरात के जो जो लोग होते हैं उनका रहन सायन अलग होता है हरियाना का अलग होता है पंजाब का अलग होता तो इस तरीके से अलग-अलग लोगों के रिती रिवाज अलग-अलग होते हैं और यहां पर बात यह आ रही है दोस्तों कि हम ये टॉपिक क्यों कर रहे हैं यह हम सकते हैं बिल्कुल असानी से आपको समझ में आ जाएगी अब देखे अब बात करते हैं वट इज मास कम्निकेशन अब मास कम्निकेशन के बारे हम पढ़ते हैं इसके बारे हमने पहले भी जिकर किया लेकिन फिर भी हम आपको दोबरा बता देते हैं जन संचार शब्द अंग् अबिक मात्रा में लोगों तक संचार माध्यम से सूचना या संदेश पहुंचाना है देखे मास कम्निकेशन का सिंपल भासा में मतलब क्या है कि बहुत सारे लोग यानि की बहुत ज्यादा जन संक्याव चाहे वो बिखरी हूई हो अलग-अलग हो जैसे कि कुछ लोग कौय बैठा हुए तो इन सभी लोगों के पास में कोई संदेश पहुंचाना क्या कहलाता है मास कम्लिकेशन कहलाता है और इसके इंदर ये कोई बिजरूरी नहीं कि जो हमारे लोग है जो दो बिकरी हुई और नहीं कोई जिरूरी नहीं एक साथ 91 भी हो शकते हैं जैसे कि हम जन्सभा करते हैं भाषा ना देटे तो उसके अंदर रैली के अंदर हजारों लोग एक जगाय बैठे हु stripes we honestly सूंस ही। का सिंपल भाषा में मतलब यह होता है कि बहुत सारे लोगों को एक साथ सूचनाet देना क्या कहलाता है मास कहलाता है और आगे हम देखते हैं जन संचार में जन सब्द जन समुव भीड़ जनता को बनाता है प्रंतु वास्त में इन तीनों के अर्थ भिन है जन समुव तो समान हित मुल्यों की पुर्टे के लिए संगठित होता है भीड किसी सथान विशेश पर आक्समिक रूप से जम में काफी फरक है जन समुव वो होता है जिसे जिन लोगों का विचार एक जैसे हो जो किसी एक उदेश से के लिए इकठा हुए हो जैसे कि मैंने बताया कि एक रैली है रैली के अंदर सभी लोग इकठा हुए होते हैं तो वो क्यों इकठा हुए होते हैं वो नेता का भासन स देखने के लिए लोग इकठा हो जाते हैं तो यह थोड़ा सा इसके अंदर फर्ग है और एक चीज और मैं दोस्तों यहां पर बताओं कि आज का जो हमारा टॉपिक है जैसे मास मीडिया इन सोसाइटी है इसके अंदर हम बेसिक चीजे जानने की कोशिश कर रहे हैं हो सकता है कि आगे हमें कोई और चीज पता चले इसके अंदर जो पेपर में आने वाली हो तो हम आगे भी करेंगे जैसे अगर दो महीने बाद में या महीने बाद में हमें कोई इ और इसी तरीकिसे जैसे research की बात है communication की बात है वैसे तो हमने यह दोनों जो topic कर ली लेकिन अगर फिर भी इन में कोई topic रह जाता है या कोई और important बात हमें पता चलते तो वह हम आने वाले time में करेंगे लेकिन अभी क्या है कि अभी हम एक basic चीज़े समझने की कोशिश करते हैं संचार सब्ध अंग्रेजी भासा के communication का प्रियावाची है हमने बात बता दी यह सब्ध लेटिन भासा के communication से लिया गया जिसका अर्थ to make, to comment, to share, to import, to transmit ठीक है अर्थार्थ समान्यकर्ण, समान्य भागिदारी, मुक्त सूचना वैस सम्प्रेशन यह इसका मतलब है यह चीज़ आप ध्यान में दे लेना क्योंकि इसमें से पहले question आया है आ चुका है तो अब भी आने के संभावना है और देखिए कुछ संचार विशेशक्यों का कहना कि संचार अर्थ का संप्रेशन है अब देखिए जो संचार है वो क्या है हम किसी को बात समझाना चाहरे अर्थ का संप्रेशन है यानि कि किसी को हम कुछ बात का अर्थ समझा रहे है समाजिक मान्यता का संचरन है या अनुभावों का बांटना है ठी जन्माध्यम कितने उप्योगी है यह हम भी अंदाजा लगा सकते हैं यह बहुत ज्यादा important है हमारे लिए अब जैसे कि कोई बात बतानी है तो हम ऐसा तो है नहीं कि एक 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 व्यक्ति को जा के बताए तो उसके लिए हम क्या का use करते जन्माध्यम के जन्संचार का use करते जैसे जैसे नरेंदर मोदी आते हैं वह टीवी पर भासन देते तो एक एक जगह वह भासन देते लेकिन उनको करोडों लोगे एक साथ सुनते हैं तो जो जन्म यहиновिकरल मास्क्रिंद्याब्यlish के सना वो उसकी बहुत ज्यादा इंपोर्टेंस है और इसी तरीके से जो हमारा के बात चल रही है कि हमारे यूजी सी नेट के अंदर जन संचार का क्या मतलब है उसका मतलब आएगा दोस्तों क्लासरूम कम्निकेशन के संदर्ब में ये कोश्चन आप से पूछा जाएगा कि कलास के अंदर बहुत से लोग बहुत से स्टूडेंट बैठे वे उनको अच्छे धंसे जो क्या है कि अपनी बात समझाने के लिए किस तरह का कमनिकेशन होना चाहिए तो उसमें आएगा गुरूप कमनिकेशन होना चाहिए मास कमनिकेशन होना चाहिए तो आप उसमें हमें सोचना पड़ेगा कि किस तरह का कमनिकेशन ज्यादा एफेक्टिव होएगा ठीक है और तो इस तरह के यह हमें हिंदे में लिखा हुआ है आगे दोस्तों कि जन संचार के माध्यम कौन कौन से हो सकते हैं अब देखे इसके लिए रेडियो हो सकता है सिनेमा समाचार पत्तर किताबे और आगे हैं अभी जैसे इसके अंदर नई चीजे भी एड हुई है जैसे कि यूटूब एड हु हुआ है और वीडियो कॉनफरेंस होई है यानि कि नए नए जबाने कमशार नए नए चीजे आ रही है इन सबीके बारे में हमें बेसिक चीजे पता होनी चाहिए और आगे दोस्तों जन संचार की विशेस्ता है इसकी विशेस्ता क्या होती है देखे इसमें फीड़एक काफी लेट आता है और इसमें संदेशों की प्रकरति सारवजनिक होती है इसमें हम जो भी बात कहतें वो सारवजनिक रूप से कहतेंगों हम्हें कि किसी एक व्यक्ति काम आने वाली बात हम नहीं कह सकते हैं संचारक और प्रापक के बीच कोई सीधा संबंद नहीं होता। होती है जब हम मास कम्मिनिकेशन कर रहे तो उसके अंदर फॉर्मल कम्मिनिकेशन होना बहुत जरूरी है उसके अंदर हम बहुत ज्यादा हंसी मजाग वगरा नहीं कर करके उसके अंदर कूछ निया सभ्य तरीके से हमें संचार करने की आओ सकता है इसमें धेर सारे दवार पाल होते हैं अब देखिए दवार पाल इस चीज को समझना हमारे लिए बहुत ज्यादा जुरूरी है इसे कहते हैं गेट keeper कहते इसके बारे में हमने आगे इसी वीडियो में बताया है उसमें आपको हम अच्छे तरीके से समझाएंगे आगे है जन संचार के प्रमुक कारी क्या क्या है इसका प्रमुक कारी है सूचना देना सबसे ज्यादा यूज हम क्यों करते ताकि हम किसी को सूचना देश के information दे करने के लिए जैसे टीवी पर न्यूज आती है दूसरा है सिक्सित करना सिक्षा देना और तीसरा है मनोरंजन करना फिर निगरानी करना जैसे कि पुलिस वगरा निगरानी करती है और फिर एजेंडा तैय करना एजेंडा तैय किया जाता है इलेक्षन के अंदर अपनी कोई वेड़ेटि है उसको किस तरीके से जिताना हैं क्या लोग लोग हो यानिके क्या टेग लाइन देनी हैं किस तरीके से और उसको किस तरह से जन जन संचार करना पर आगे दोस्तों जन संचार माध्यमों का समाज में प्रभावгу यानि कि सोसाइटी में क्या प्रभावाई ये हमें देखना जुरूरी है आज के संचार पर साधन समाज में जन संचार माध्यमों के विना जीवन की कलपना नहीं की जा सकती हमारे जीवन शली पर संचार माध्यमों का जवरदस्त असर है अकवार पढ़े विना हमारे सुभे नहीं होती ये देखे ये हमा उधारन ले तो देखिए हम आज के टाइम में जो फिल्में देख रहे हैं उसका हमारे जीवन पर बहुत ज्यादा असर पड़ता है अब देखिए फिल्मों के अंदर क्या नए-ए-फैसन बताए जाते हैं दिखाए जाते की लड़के-लड़के इस तरीके से करते तो हम उसका अनुसरण करते हैं ठीक है छोटे-छोटे बच्चे काफी गंदी चीज़ सीख जाते हैं वो एक किसम से है जन संचार है फिल्में जो है वो एक जन संचार के अंदर आते हैं तो उससे क्या है कि कई गंदी चीज़े भी हम सीख सकते हैं और जन संचार के दवारा हम काफी डालती है ठीक है और इसके अलावा ऐसी बात नहीं कि हम केवल गलत चीजें ही सीखें नहीं हम अच्छी चीजें भी सीख सकते हैं जन्संचार के दिवारा जैसे कि हमारे जैसे यूटूब पे आपने देखा होगा कि मोटिवेशनल वीडियो आते हैं संदीप मायसवरी की आते वीवेक विंद्रा की आते तो उन से हमें बहुत कुछ शीखने को मिलता हम मोटिवेट होते हैं आगे हमें कुछ करने की प्रेड़ना मिलती हैं और इससे क्या है कि हम कुछ सीख भी सकते हैं जैसे कि टीचिंग की वीडियो होते हैं तो वो हमारे के लिए काफी यूजफोल ह होते हैं तो जन संचार है उसका हमारे समाज पर positive और negative दो तरह का effect हो सकता है ठीक है ये हमारे ओपर भी डिपेंड करता है और जो सूचना कर रहा है उसके ऊपर इस चीजरसक्राइस तो यहाँ पर आप यह सारी चीज Snow बढ़ सकते हैं और आगे दोस्तों हमारे पास अब सबसे मेन इंपॉर्टन टॉपिक एक और जो है वह मैं बता देता हूं गेट कीपिंग अब देखेगेट कीपर क्या होता है गेट कीपर का मतलब यह होता है कि जैसे की मान के चलिए एक न्यूज पेपर है न्यूज बनानी ह तो उसके अंदर क्या करते हैं कि अलग अलग तरह है कि जो रिपोर्टर है वो अपनी अपनी न्यूज लेके आता है एक अठा दस न्यूज लेके आए ठीक है तो उसके बाद जो अडिटर होता है वो देखता है कि कौन सी न्यूज सही है कौन सी गलत है क्या हमें अखवार के देनी चाहिए क्या नहीं देनी चाहिए यानि कि वो पूरी छान बिन करते हैं यानि कि फिल्टर करते हैं गेट कीपिंग करते हैं जैसे गेट कीपिंग का अब देखें सिंपल भासा मैं बताओं गेट कीपिंग का मतलब क्या होता है जो एक दवार पाल होता है यानि कि एक गे प्रानी कर रहा है तो सेम टू सेम यही चीज हमारे मास कमिनिकेशन के अंदर होती है एक गेट कीपर होता है जिसे हम समाने भासा में अडिटर कहे सकते हैं वह जितनी भी सूचनाओं को देखते हैं प्रक्ते कि कौन सी सूचना सही है कौन सी गलत है क्या है तो उसके बाद में उनको फिल्टर करने के बाद में अच्छे से परक्ने के बाद आगे फिर वो पब्लिस होने के लिए भेजता है इसी तरह किसे यूए ने उसके अंदर होता है तो अलग-अलग जगह पर सभी जगह पर यह यूज किया जाता है और इसमें से पहले वी कोशन आए हैं इसमें स दोस्तों पेपर फर्ष्ट में तो नहीं आए लेकिन फिर वी इसमें संभावना है अब की बार आने की तो इस चीज को आप थोड़ा सा ध्यान से समझ लेना तो दोस्तों यह था आज का हमारा मास मेडिया एंड सोसाइटी से रिलेटेड टोपिक और अगर इसमें से कोई औ और भी इंपोर्टेंट चीज निकलती है तो हम उस पर आगे आने वाले टाइम में वीडियो बनाएंगे अभी के लिए हमने इसको एक बेसिक चीज हमने समझा है मास मेडिया एंड सोसाइटी क्या होती है और तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो को सानी से देख सकें थांकियो दोस्तों आज के लिए वस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए कमेंट कीजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्ली